असलाम लेकुम स्टूडेंट्स मैं हूँ इजा बतूल उमीद करती हूँ आप से बिलकुल टिक टाक होंगे तो आज की वीडियो में हम चाओ टापिक्स को क्लियर करेंगे फर्स टॉपिक यह है कि आप बोर्ड एक्जैम्स में टाइम को किस तरह मैनेज कर सकते हैं क्योंकि अगर आप लोग अभी से प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे तो बोर्ड एक्जैम्स तक आप लोग परफेक्ट हो जाएंगे दूसरो टॉपिक यह है कि बोर्ड आंसर शीट के जो पेजिस हैं उन पी हम अपने पेपर को किस तरह सॉल्व करें किस तरह मैनेज करें क्योंकि अंसर शीट के लावा आपको एक्स्टा पेजिस नहीं मिलेंगे तो हमें क्या पैटरन अपनाना चाहिए कि हम अंसर शीट के लावा हमें नेक्स्ट पेजिस की ज़रूरत एक्स्टा पेजिस की ज़रूरत ना परें यह एक्स्टा क्वेशन्स के बारे में हम लोग डिस्क्स करेंगे और लांस्ट्अपिक यह है कि शॉर्ट क्वेशन्स की लैंथ कितनी होनी चाहिए तो सबसे बहूंअब बात करती हैं कि बोर्ट एक्जैंप्स में हम लोग टाइम को किस तरह मैनेज करेंगे एजिले हमारा पेपर पी सॉल्फ हो जाए, मारी राइटिंग भी अच्छी हो जाए और हमें किसी मुश्किल का सामना ना करना परे सबसे वहले मैं आपको अपनी एक्जम्पर देती हूँ मेरे फर्स्ट यूम में अलहमदुलिल्ला उर्दु में इस तरह मैंने टाइम को मैनेज किया था कि मेरे फाइफ मिनट्स बच गए थे और उन फाइफ मिनट्स मैंने पेपर को एक दफ़ा सारा रिट किया था लेकिन इसके बरक्स मेरे फिजिक्स में इस तरह पेपर को साल किया था कि मेरे पास सिर्फ तीन पेजिस पर रहे थे जिसमें मैंने अपने लोंग क्रेशन अटेंट करने थे मैंने अपनी मिस्टेक से क्या सीखा मैं इस हवाले से भी आपको सारा गाइड करूंगी तो time को manage करने के लिए मैंने यहां पे कुछ points बनाई है first point ये है कि आपके पास उतने markers, prime頭s या pens हो जितने आप easily carry कर सकते हैं जिनसे आप पहले practice कर चुके हैं यह नहों आपको cut marker से लिखना ना आता हो और आप boat के paper में cut marker लेके जा रही हो और वहां पे वो मार्कर्स पहली दफ़ा यूज़ करें तो मेरा मश्वरा यह है कि उतनी चीज़ें केरी करें उतनी चीज़ें अपने जमेटरी बॉक्स में डालें जो आपके लिए केरी करना असान है जिससे आप इजी ली पेपर भी अटेम्ट कर सकें सेकिंड एड मोस्ट इंपोर्टन चीज़ आपकी जो राइटिंग है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं टाइम मैनेजमेंट में आपको जो वर्ड्स का साइस है वो ना तो ज़्यादा चोटा होना चाहिए ना ही आप ज़्यादा खुला खुला लिखें बिल्कुल मीडियम साइस की आपकी राइटिंग होनी चाहिए इस चीज़ की आपने पहले प्रैक्टिस कर लिनी है अब आप लोगों ने अच्छे मार्गर्स भी ले लिए उनसे आपको लिखना भी आ गया आप लोगों ने वर्स का साइज भी अरेंज कर लिया थर्ड पॉइंट है कि आपकी राइटिंग नीट एंड क्लीन हो राइटिंग आपकी इस तरह की होनी चाहिए कि चेकर को आपकी समझ जाए आपको अपनी राइटिंग ही समझ जाए यह भी नहीं जुरूरी कि फर्स क्लास राइटिंग हो बहुत प्यारी हो और यह भी नहीं जुरूरी कि बहुत जादा गंती हो आपकी राइटिंग नीट एंड क्लीन होनी चाहिए पेपर प्रेजेंटेशन नॉर्मल होनी चाहिए जादा best की तरफ ना जाएं, जादा चीज़ों को highlight ना करें, जादा चीज़ों को prominent ना करें, simple simple चीज़ों को highlight करें Next point है कि अपने अपने आपको अच्छा सा arrange कर लिया, writing भी आपने best कर लिया, markers भी ले लिये आपने इस चीज़ की practice करनी है, कि आपने हर question को एक specific और given time में solve करने की practice करनी है पैरे बच्छों आप अगर इसकी practice कर लेना तो आप यकीन जानी है, आपकी आदी परेशाने खतम हो जाए जैसे for example, आपने long questions को अपने mind में set करना है कि अच्छा मैंने long questions को 20 minute में solve करना है मैं आपको एक example दे रही हूँ, तो आपने time के according उसको 20 minute में solve करना है first day आप 25 minutes में करेंगे, second day आपको 23 minutes में हो जाएगा, third day हो सकता है long question lengthy हो, आप 30 minutes में करें लेकिन अगर आप daily basis के इस चीश की practice करेंगे, तो एक time ऐसा आएगा कि आप 20 minutes में उसी long question को solve कर सकेंगे तो board exams में जाने से पहले, कम से कम, 2-3 हफते पहले इस चीश की practice करें कि एक given question को इसके given time में आपने solve करना है, अपने पास एक watch रखने, जैसे ही time खतम होगा आपने लिखना छोड़ देना है, इस चीश की practice आपने अपने test में करनी है, school test या college test में, इससे आपको बहुत जादा फाइदा होगा, इंशाला ताला next बात करते हैं, जिसका तालुक short question की length से भी है, कि हमने short question में कि कितनी length होनी चाहिए, उसमें to the point बात करनी है कि नहीं करनी, तो ये बात बहुत important है, अगर आप short questions में जादा लिखना शुरू कर दें तो आपके पास time खतम हो जाए, तो इस बात को आपने दिहान से सुना है, कुछ short questions ऐसे होती हैं, जिसमें हमने to the point बात करनी होती है, और कुछ short questions ऐसे होती हैं, जिसमें हमने थोरा से explain करना होता है, ये चीज short questions के material पे depend करती है, short question की length, short question के material पे depend करती है, जैसे मैं आपको example देती हूँ, अगर physics में एक short question आए, 9th class का, के velocity के बारे में लिखें, लिखेंगे, तो फिर आपको marks मिलेंगे, तो ये आपकी अपनी practice होगी, आपने school में test दी है, college में test दी है, teachers ने आपके test चेक किये, तो आपकी practice इतनी होने चाहिए, test आपने इतने दिये हो, कि आपको पता हो, कि पुछे गए short question में हमने कौन कौन सी बाते लिखनी है, तो हम कर रही हैं, और पूरी तशरी बना दी, ऐसे नहीं करना, to the point बात करनी है, two marks का short question होता है, आपने material के according short question को attempt करना है, short question की length, आपने कभी भी अपने जहन में specific नहीं करनी, short question की length, हर short question के material के according different होती है, अब यहाँ पर एक बात बहुत matter करती है, चेकर को नहीं पता कि आपने रातों को जाग जाग की मिहनत की है, आपने धेरो टेस्ट दी है, अपनी तरफ से आप best perform कर रही है, चेकर के सामने आपके पास चंद sheets का paper है, जिसको उसने check करके आपको marks देने है, तो आपका paper इस तरह का होना चाहिए, आपका short question इस तरह का होना चाहिए, कि चेकर impress होजए अब आपने यहाँ पे एक बात सोचनी है, मैं भी यह सोचती थी, मैं आपको बताती हैं तो इसी फणी बात है, मैं सोचती थी, जो चेकर है ना, वो दुश्मन है हमारा, उसने हमारे marks किसी तरह करने है, तो हमने इस तरह का material पेश करना है, कि या तो over writing भी ना हो, और उसको को prominent करके बताना है, कि चेकर को लगे कि इस बच्चे को आता है, वो आपको marks देने पे मजबूर हो जाए, अब बात करती है कि अगर हम खुला खुला लिखना शुरू कर दें, हर short question को explain करना शुरू कर दें, तो हमारी जो board answer sheet है, उसके pages कम हो जाएंगे, pages कम हो जाएंगे, हम long questions को किस तरह attempt करेंगे, अगर pages कम होगे, तो हम किस तरह और किस length को मदे नज़र रखते हुए board answer sheet को solve करना चाहिए, यहाँ पर दो अहम बात नहीं है, पहली बात ये, कि आपने इतना खुला खुला नहीं लिखना कि चेकर को लगे कि बच्चे ने खुला खुला लिखने के चकर में pages को fill करने की कोशिश की है, यह बात बच्चे उस वक्त करते हैं जब वो कोई long question attempt कह रही हो, जैसे park study का long question हो गया, islamiyat का हो गया, वो खुला खुला लिखते हैं, वरी-वरी headings बनाते हैं, चीज़ों को बहुत ज़्यदा prominent कर देते हैं, यह चीज़ negativity की तरफ जाती यह ऐसे लगे कि बच्चे ने काफी चीज़े लिखे हुई है, अच्छा यह भी लिखे है, अच्छा यह भी लिखे है, चाहिए कि जहन में यह बात होने चाहिए, यह चीज़ उस वक्त होगी जब आप practice करेंगे time के according अपने long questions को attempt करेंगे, अब चलते हैं जी extra questions की तरफ कि क्या हमें extra questions paper में attempt करने चाहिए, क्योंकि extra questions करने से भी time में ज़रूर, असर पर एकार time हो सकता है, आपसे manage ना हो, आपके according manage ना हो रहा हो, तो extra questions, मेरा और जो मेरी teachers मुझे हमेशा कहते थे, मैं आपको वही तरीका बताऊंगी, checker जोंस होते हैं, सची बात बताती हूँ, ज जितना जल्दी paper check करेगा, उतनी ही जादा उसको पैसे मिलेंगे, तो अब हमें नहीं पता, महां पर जो checker बेटा है, वो हमारे extra questions check करता है, या नहीं करता, अगर वो नहीं भी करेगा ना, तो हम उसका कुछ नहीं बिगार सकते, these checking ने तो बात की बात है ना, लेकिन अगर चेक नहीं करता है, तो हम उसको कुछ नहीं बिगार सकते, आप लोगों ने extra questions में focus नहीं करना, आप लोगों ने focus करना है, तो उन questions में जो आपने attempt करने है, लाइक अगर 10 questions आएं जिसमें से 6 attempt करनी है, और 4 extra questions है, वो first 6 questions आपके इतने best होने चाहिए, कि आप बिल्कुल आप आपके जहर में ये बात हैं, तो समझी आपके लिए best है, स्टूडेंट्स समझते हैं, कि हम 4 चर वाके बताते हैं, हम 4-4 extra करके आई हैं, हम 5-5 extra questions करके आई हैं, तो प्यारे बच्चों, ये matter नहीं करता कि आपने 4 सवाल extra किये, आपने 5 सवाल extra किये, matter ये करता है, कि जो आपके ठीक हैं, ये नहीं हैं, अब स्टूडेंट्स बात करते हैं, कि अगर मैम हमें कैसे बता चलेगा हो ठीक है ये नहीं है, वहां कौन सा बैठके चेक कर रहे होती हैं, बुक लेके गए होती हैं, तो आप लोगों को नहीं क्या करने हैं, अगर 6 सवाल attempt करने हैं, एक extra कर जाएं, तो आप लोग extra questions उस वक्त करें जब आपको थोड़ा सा doubt हो, कि जो मेरे first questions हैं, उनमें कोई mistake हो सकती है, otherwise extra questions आप एक कर लें या दो कर लें, इससे जादा बिलकुल भी ना करें, तो ये सारा मैंने आपको बता दिया कि time को किस तरह manage करना है, फिर मैं आपको ही बात कि आप जितनी practice करेंगे, जितनी आप इस चीज़ की तरफ जाएंगे, क्योंकि time management बहुत जरूरी है, students को सारा सारा paper आता है, लेकिन वक्त की कमें की वज़र से, उनमें paper को नहीं solve कर बाते, मेरे साथ भी board की paper में इस तरह हुआ है, तो मैं चाहती हूँ, अगले किसे student के हर बात बताई थी, to the point बाते नहीं, लेकिन हर बात को मैंने details अबताया, इक तरह से उनकी तश्री कर दी, तो long question तक मेरे pages सिर्फ तीन pages राइगे थे, जिसमें मैंने long question attempt करने थे with numerical, लेकिन Allah अला का बहुत बहुत शुकर है, मेरे marks बहुत अच्छी आ गए थे, मैं आपको य marks कहां कहां पे कम हुए हैं, over writing की वज़े से कहां पे कम हुए हैं, और वो गल्दी आप लोग बोर्ड में ना करें, और उसके लावा मैंने Instagram पे एक story लिखाई थी, जिसमें मैंने आपसे पूछा था, कि अगर आपका कोई question है, तो आप मुसे पूछ सकते हैं, तो बहुत से students में बहुत से important questions पूछे थे, तो मैंने सोचा उन questions का answer में इस वीडियो के last में दे दूँ, लेकिन मुझे लगता है, वीडियो already ही काफी लंबी हो चुकी है, तो यहीं से इस वीडियो को हम खतम करते हैं, और अभी मैं next वीडियो भी बना देती हूं, जिसमें मैं आपके messages का जवाब दूँगी, messages का भी और Instagram पर जो आपने मुझे से questions पूछी हैं, उनका भी next वीडियो में, वो वीडियो भी इन्शाला में इस वीडियो के बाद upload कर दूँगी, और उसकी लावन next वीडियो किस चीज से related होनी चाहिए, नीचे comment करके बताएं, आज के लिए इतना ही अपना धेर सरा ख्यार रखें, दूआओं में याद रखें, अल्ला हाफिज